हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो? सब बढ़िया? चलो बहुत बढ़िया। ray optics के लेक्चर्स को आगे बढ़ाते हैं बच्चों। ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स तक हम लोग आ चुके हैं और कल के लेक्चर में हमने सिंपल microscope पढ़ा था। आज तो उससे भी ज़्यादा important लेक्चर है बच्चों, क्योंकि सिंपल microscope के बाद आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं compound microscope. Compound microscope बहुत important टॉपिक है बच्चों, और CBSE एग्जाम्स में बहुत बार इसकी working, इसकी magnifying power का derivation, वो सारी चीज़ें पूछी जा चुकी हैं। और सबसे important इसका डायग्राम, जिसको बनाने में बच्चों को बहुत ज़्यादा मुश्किल आती है। तो बच्चों compound microscope की working को समझने के लिए आपको पहले सिंपल microscope वाला video देख लेना चाहिए, तभी ये working आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगी, वरना आपको इसमें दिक्कत आ सकती है। ठीक है, तो शुरू करें। <clears throat> अब सिंपल microscope की प्रॉब्लम क्या थी? सिंपल microscope की प्रॉब्लम ये थी कि उसकी magnifying power जो है वो कम है। उसकी magnifying power 8-9 यूनिट्स की आती है। लेकिन अगर मुझे बहुत ज़्यादा मैग्नीफिकेशन चाहिए तो फिर मैं क्या करूँगा, compound microscope यूज़ करूँगा। Compound microscope में मैग्नीफाई करने के लिए एक की बजाय दो लेंस यूज़ होते हैं, और किस तरीके से यूज़ होते हैं ज़रा देखें। ये है प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक, और यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट है, और सॉरी लेंस है, ऑब्जेक्ट भी रखेंगे अभी, कोई जल्दी नहीं। यहाँ पर एक लेंस है, ठीक। अगर इस लेंस के फोकस के बाहर एक ऑब्जेक्ट रख दिया जाए ऐसे, एक ऑब्जेक्ट जिसका नाम है ए बी मान लो, ठीक, तो उसकी इमेज कहाँ बनेगी बच्चों? याद करो रे डायग्राम्स आपने पढ़े हैं कॉन्वेक्स लेंस के। जब भी ऑब्जेक्ट कॉन्वेक्स लेंस के फोकस के बाहर होता है, ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में है, तो इस तरफ उसकी वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बनेगी। लेकिन जैसे ही ऑब्जेक्ट फोकस के बाहर चला जाता है उसकी इस तरफ रियल इमेज बनने लगती है। ठीक है, सो ये एफ डैश मान लो, इसका एक फोकस इधर भी होगा इतनी ही दूरी पे, यहाँ पे, और इस फोकस को हम लोग नाम दे देते हैं एफ। ये वाला एफ डैश हो गया, वो हो गया एफ। तो एक रे जो ऑप्टिकल सेंटर से जाती है वो ये रही, ठीक, और दूसरी रे पैरेलल जाती है और उसके बाद रिफ्रैक्ट होके कहाँ से पास होती है, फोकस से पास होती है। ठीक, क्लियर? अच्छा, तो अब सबसे पहली दिक्कत डायग्राम बनाने में आएगी आपको यहाँ पे। मेरे पास तो देखो अच्छा खासा स्पेस है, मैं पूरे बोर्ड पे डायग्राम बना सकता हूँ, लेकिन आपको बनाना होगा नोटबुक में, आंसर शीट में। तो बच्चों हर बार बच्चों की मैं ये प्रॉब्लम देखता हूँ कि उनका जो डायग्राम है वो पेपर से बाहर निकल जाता है। अब ये रेस कहाँ पर जाके मीट करेंगी ज़रा देखो।
ये, और यहाँ पर मुझे एक इमेज बनानी है, फिर मुझे एक और लेंस भी बनाना है, फिर उसकी एक फाइनल इमेज बनानी है। तो ये सारी चीज़ें करते करते बच्चे कई बार उसको इरेज कर करके डायग्राम बनाते हैं, जिससे कि उनका टाइम बड़ा वेस्ट होता है। तो मैं आपको जो स्टेप्स बता रहा हूँ, साथ साथ मैं डायग्राम बनाता जाता हूँ और साथ साथ मैं स्टेप्स आपको बताता जाता हूँ। एग्जैक्ट सेम यही स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं तो आपका पहली बार में डायग्राम बन जाएगा। ठीक, स्टेप्स क्या हैं ज़रा ध्यान से देखो। <clears throat> शुरू से इसको बिल्कुल स्टार्ट करते हैं। सो, <clears throat> ये है हमारा प्रिंसिपल एक्सिस। देखो इतनी जगह में इस डायग्राम को हम फिट करेंगे। ये है हमारा प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक, और ये है लेंस, ठीक। अच्छा ध्यान से सुनना, आप यहां पे ऑब्जेक्ट रखो लेकिन फोकस मार्क मत करो, अभी उसका रीजन समझ में आ जाएगा। आप यहां पे ऑब्जेक्ट तो रखो लेकिन फोकस मार्क मत करो। और आपको हमेशा पहली रे कौन सी बनानी है, देखो दो रेज है ना, एक तो पैरेलल जाएगी फोकस से पास होगी और दूसरी ऑप्टिकल सेंटर से जो स्ट्रेट जाएगी। आपको हमेशा पहले जो ऑप्टिकल सेंटर से रे जाएगी वो बनानी है। कारण अभी बताते हैं। तो पहले हम ये वाली रे बना लें जो ऑप्टिकल सेंटर से जाएगी, ये। अब जब आप पहले ये रे बनाते हैं ना बच्चों, तो आपके हाथ में आ गया कि आपको इमेज कहाँ बनानी है, कैसे। अब आप जब दूसरी वाली रे बनाओगे, ये ऐसे गई, तो आप कहीं से भी पास करा दो ना। आप, आप, आप चाहते हो यहाँ मेरी फाइनल, यहाँ पे मेरी इमेज बने, यहाँ इमेज बने, तो जैसे मर्जी मोड़ दो। अगर मैं पहले ये बना लेता तब तो इसको तो मुझे सीधा ही, सीधा ही बनाना है, आप समझ रहे हो। अगर मैं पहले इसको बना लेता तो ये मुझे सीधी बनानी थी, फिर ये पता नहीं कहाँ जाके मीट करती। यहाँ पे मैं इसको कहीं पर भी मीट कराऊं, मैंने इसको ऐसे मोड़ दिया और यहाँ पे मीट करा दिया, और ये मुझे पता है फोकस से पास होती है, तो ये इसका फोकस हुआ, है ना। और अगर इतनी दूर यहाँ पर फोकस है तो इतनी ही दूर आप यहाँ पे, अब यहाँ पे इधर वाला फोकस मार्क कर लो। समझ में आई बात? तो आपको हमेशा यहाँ पे फोकस पहले नहीं मार्क करना, आपको पहले ये वाली रे बनानी है, उसके बाद ये वाली रे बनानी है, ठीक। तो आधा काम हमारा खत्म हो गया। अब <clears throat> compound microscope में क्या होता है बच्चों, एक तो आपको ये वाला समझ में आ गया होगा, है ना, इस वाले लेंस का रोल समझ में आ गया होगा कि इसने सिंपली क्या करना है, उस तरफ एक रियल इमेज बनानी है। अब ये जो इमेज बनी है, मान लो इसका नाम हम रख दें, ऑब्जेक्ट का हम नाम रख दें ए बी, और ये इमेज बनी है इसका हम नाम रख दें ए डैश बी डैश। ये दूसरे वाले लेंस के लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगी, और अगर ये दूसरे वाले लेंस के फोकस से बाहर होगी, अगर ये यहां पर एक दूसरा लेंस हम लोग बनाएंगे, अभी नहीं बनाएंगे, स्टेप स्टेप वाइज चल रहे हैं ना, ये दूसरे वाले लेंस के लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगी। और अगर ये दूसरे वाले लेंस के भी फोकस से बाहर है, तो जब फोकस से बाहर होता है ऑब्जेक्ट तो इमेज बनती है दूसरी तरफ, तो अगर ये दूसरे वाले लेंस के फोकस से बाहर बनेगी तो इसकी इमेज बनेगी उधर, जबकि उधर से तो मैं देखूंगा ना इमेज को, तो मेरी तरफ इमेज नहीं बननी चाहिए, मुझे तो लेंस के थ्रू देखना है इमेज को, तो इमेज इसी तरफ बननी चाहिए। और सेम साइड पे ऑब्जेक्ट और इमेज जब रहते हैं तो ऑब्जेक्ट जो है वो फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में रहता है। इसका मतलब है compound microscope की एडजस्टमेंट ऐसे करनी है कि ये वाली जो इमेज बन रही है जो दूसरे वाले लेंस के लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगी, ये दूसरे वाले लेंस के ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में बननी चाहिए। और दूसरा वाला लेंस आपका ठीक वही रोल प्ले करने वाला है जो सिंपल microscope ने प्ले किया था, ये इधर है ना, ये ऐसा एक डायग्राम हमें दूसरे वाले लेंस के लिए बनाना है। ठीक, तो पहले पहले क्या करें, पहले लेंस नहीं बनाएं, क्योंकि अगर पहले लेंस बनाओगे तो आपकी इधर से जो रेज आनी है वो पता नहीं कहाँ जाके मीट करेंगी। तो जो अब इस इस वाले लेंस के लिए जो मैं स्टेप्स बता रहा हूँ आपको वही फॉलो करने हैं। तो पहले सबसे पहले देखो क्या है, एक रे जाती है, एक रे जाती है जो फोकस से पास होती है, है ना, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाती है, फोकस से पास होती है, और दूसरी ऑप्टिकल सेंटर से स्ट्रेट जाती है। ठीक, तो क्या करें आप, सबसे पहले एक रे बना लो कहीं पर भी जो ऐसे सीधी जाए और फोकस से पास हो। लेंस नहीं बना रहे हैं हम अभी, ये सीधी गई, फोकस से पास हुई। ठीक, अच्छा ये इसको आप यहाँ खींच दो, ये इसका ये वाला हिस्सा है ना, ये इसका ये वाला पार्ट है, ये जो सीधी गई फोकस से पास हुई है, इसको यहाँ से हमने खींच दिया, उल्टा है ये, उल्टा, जैसे इसमें ये सीधा बन रहा है, ये सेम चीज बनेगी बट उल्टे में। अब फाइनल इमेज आप जहां मर्जी बना लो, आपकी मर्जी। फाइनल इमेज आपने यहां बना ली, सपोज सपोज यहां आपके पास जगह थी, आपने फाइनल इमेज यहां पे बना ली, उसका नाम रख दिया A double dash B double dash. अब देखो जब इमेज बनती है, एक रे तो ये वाली खिंच के आती है जो पैरेलल गई थी और फोकस से पास हुई, दूसरी कौन सी आ रही होती है सीधा, जो ऑप्टिकल सेंटर से पास होती है और ऑब्जेक्ट की टिप से पास होती है। तो ये आपकी दूसरी रे यहाँ पे बन जाएगी। आपने सिर्फ इन दोनों को जोड़ना है, आपने इन दोनों पॉइंट्स को ऐसे जोड़ना है, ये ठीक, और इस रे को आगे खींच देना है सीधा, ये, तो आपको मिलेगा दूसरे वाले लेंस का ऑप्टिकल सेंटर। और आपको बस ये ध्यान रखना है कि ये दोनों जो हैं वो पॉइंट सेम लाइन में आए, क्योंकि जहां ऑप्टिकल सेंटर होता है, थोड़ा सा ऐसे स्ट्रेट बनाएं, जहां ऑप्टिकल सेंटर होता है ठीक वो इसका सेंटर होता है ना, तो वहीं से ये वाली बेंड होती है। हम्म, तो ये आपको अब बना देना है फाइनल लेंस। ये रहा आपका लेंस दूसरा वाला।
समझ में आई बात? अगर आप ये स्टेप्स फॉलो करोगे, आप खुद घर पे प्रैक्टिस करके देख सकते हो, अगर आप ये स्टेप्स फॉलो करोगे, ठीक यही वाले जो मैंने बताए, इन स्टेप्स को फॉलो करने के बाद आप अपने इस डायग्राम को कितनी भी जगह में फिट कर सकते हो, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप ये स्टेप्स फॉलो नहीं करते हो तो फिर इस बोर्ड पे भी शायद ये डायग्राम फिट ना हो पाए, रेज पता नहीं कहाँ पे जाके मीट करें। ठीक है, तो आप ये स्टेप्स फॉलो करके डायग्राम बना लें। तो आपको एक बार मैं समझा देता हूँ। यहाँ पे हमने एक ऑब्जेक्ट रखा है, डायग्राम के स्टेप्स तो आपको समझ में आ गए। अब हम compound microscope की Working पे चलते हैं। ठीक, यहाँ पे आपने एक ऑब्जेक्ट रखना है इस वाले लेंस के फोकस के बाहर। इस वाले लेंस को क्या बोला जाता है बेटा? इस वाले लेंस को बोला जाता है, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट की तरफ है तो इस वाले लेंस को बोला जाता है ऑब्जेक्टिव लेंस, ऑब्जेक्टिव लेंस। और ये आंख की तरफ है, क्यों? यहां से आप एक आंख से देख रहे हैं, एक आंख दो आंख, जितनी आंख से देखना देखो, यहां से ये रेज इधर आ रही है ना, तो ये यहां से आप देखेंगे तो आपको, आपको इस ऑब्जेक्ट की ये इमेज दिखाई देने वाली है। तो आप इस तरफ से देख रहे हैं ना, तो ये वाला लेंस जो है ये आंख के पास है, इसको बोला जाता है आई पीस, या फिर हम इसको आई लेंस भी बोल सकते हैं, आई लेंस। ठीक, समझ में आई बात? अच्छा, सो अब देखो, ये ऑब्जेक्टिव लेंस के फोकस के बाहर एक ऑब्जेक्ट रखा जिसको हमने देखना है, उसकी एक रियल एंड इन्वर्टेड इमेज बनेगी, और हमने ये ध्यान रखना है कि वो रियल एंड इन्वर्टेड इमेज दूसरे वाले लेंस के फोकस के अंदर बने। इस वाले का नाम हम रख देते हैं एफ ओ, क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव लेंस का फोकस है, इसका हम नाम रख देते हैं एफ ई, और इधर होगा एक एफ ई, तो इसको हम लिख देते हैं एफ डैश ई। ठीक, इसके फोकस के अंदर बनेगी अगर, तो सेम साइड पे इसकी वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बनेगी, इसके कंपैरिजन में, इसके रिस्पेक्ट में virtual and erect, but overall तो ये रियल एंड इन्वर्टेड है, है ना। इसकी रियल एंड इन्वर्टेड इमेज बनी और उसके कंपैरिजन में वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बनी, बट बनेगी इन्वर्टेड इसके कंपैरिजन में, इसके रिस्पेक्ट में वर्चुअल एंड इरेक्ट, लेकिन इसके कंपैरिजन में ये क्या है, रियल एंड इन्वर्टेड। मतलब इमेज तो वर्चुअल है लेकिन है इन्वर्टेड, है ना। अब क्या होगा, इन्वर्टेड इमेज अगर हमको फाइनली दिख रही है किसी भी ऑब्जेक्ट की, तो क्या हमें प्रॉब्लम नहीं आएगी? नहीं आएगी बच्चों, क्योंकि आप microscope से वो छोटी-छोटी चीज़ें देखते हो जिनका सीधा और उल्टा कुछ होता ही नहीं, तो आपको कभी पता नहीं चलेगा कि ये इमेज उल्टी बन रही है। अमीबा को आपको देख, अगर अमीबा देख रहे हो microscope से, तो ये इमेज से आपको क्या लगेगा कि उसके सर नीचे हैं, टांगे ऊपर हैं, उसका सर और टांगे तो कुछ होते ही नहीं, है ना। तो कोई दिक्कत नहीं है, उल्टी इमेज बनती है, बनने दो। लेकिन आप सोचो कितनी ज़्यादा मैग्नीफाई हो गई, पहले ये मैग्नीफाई हुआ, फिर इसने और ज़्यादा मैग्नीफाई कर दिया।
ठीक, तो अब हम निकालेंगे इसकी Magnifying power का एक्सप्रेशन। Magnifying power क्या थी बच्चों, याद करो, बीटा बाय अल्फा, जिसको हम लोग अप्रोक्सीमेटली क्या लेते थे, tan beta by tan alpha, है ना। और टेन अल्फा का तो डायग्राम से तो कोई लेना देना नहीं है। टेन अल्फा सिंपली क्या है कि हमारी आंख कितना बड़ा करके हमको दिखा सकती है ऑब्जेक्ट को, यानी कि ऑब्जेक्ट को जब हमने least distance of distinct vision पे रखा एच नॉट साइज के ऑब्जेक्ट को, तब वो हमारी आंख पे कितना एंगल डालता है। तो टेन अल्फा क्या था यहाँ से, टेन अल्फा क्या था, एच नॉट बाय डी, ठीक। और बीटा क्या होता है, बीटा होता है जो फाइनल इमेज है, बिल्कुल फाइनल, ये फाइनल इमेज है ना, ये हमारी आंख पे या आई लेंस पे कितना एंगल सबटेंड कर रही है, दिस इज बीटा। हम्म, क्लियर। तो टेन बीटा की भी वैल्यू निकाल लो, टेन अल्फा तो वो हो गया, टेन बीटा की वैल्यू निकाल लो। अगर, अगर बीटा इस बड़े वाले ट्रायंगल का पार्ट है, suppose this is O and this is O dash, अगर बीटा जो है वो कौन से ट्रायंगल का पार्ट है, A double dash B double dash O dash का पार्ट है, लेकिन वो A dash B dash O dash का भी तो पार्ट है। तो हम टेन बीटा बड़े वाले ट्रायंगल से निकालने की बजाय छोटे वाले से अगर निकाल लें तो हम इसको लिख सकते हैं A dash B dash by A dash O dash, है ना। और ए डैश ओ डैश क्या है, ये, ये जो है ये इस वाले लेंस के लिए ऑब्जेक्ट का रोल प्ले कर रही है बच्चों, तो ये है इस वाले लेंस के रिस्पेक्ट में, अ, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, जिसको हम यू ई लेंगे, है ना। अब याद आप करो कि हमने सिंपल microscope में यू ई इसलिए लिया था क्योंकि यही वो लेंस है जो सिंपल microscope में था। वो सिंपल microscope वाला लेंस जो रोल प्ले कर रहा था उसमें यही वो रोल प्ले कर रहा है। तो इसके रिस्पेक्ट में जो हम लोग डिस्टेंसेस ले रहे हैं वो ई सबस्क्रिप्ट के साथ ले रहे हैं, ठीक। समझ में आई बात? अच्छा, तो पुट करें यहाँ पे A dash B dash by A dash O U E. Hmm, okay, but problem है कि हमें ए डैश बी डैश नहीं पता। अब ए डैश बी डैश कैसे निकालें? ए डैश बी डैश निकालने का एक तरीका हम, अ, निकालें। याद करो हमने मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला पढ़ा था क्लास टेंथ में। किसी भी लेंस की मैग्निफिकेशन होती है height of image by height of object, जो कि वी बाई यू भी होती है, है ना। ये, अ, मिरर के लिए माइनस वी बाई यू होती है, लेंस के लिए प्लस वी बाई यू होती है। तो ये टेंथ में फॉर्मूला था, इसकी हेल्प से हम लोग निकाल सकते हैं। अगर मैं इस वाले लेंस की बात करूं, ऑब्जेक्टिव लेंस की बात करूं, तो ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए मैं क्या लिख सकता हूं, हाइट ऑफ इमेज क्या है, ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए तो ये इमेज है ना, और उल्टी बन रही है, तो हाइट ऑफ इमेज लिख सकते हैं minus A dash B dash, और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट है ए बी। यहां से ए डैश बी डैश की वैल्यू आ जाएगी। इस ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए वी क्या है, भाई ये इसके लिए इमेज है ना, तो ये, ये इसके लिए जो डिस्टेंस है वो नॉट से हम लोग लेंगे, you not we not, ठीक है। तो इसके लिए इधर वाला डिस्टेंस, इधर वाले डिस्टेंसेस पॉजिटिव होते हैं, तो वी की वैल्यू हम लोग लिख दें we not, और यू क्या है इसके लिए, ये रहा इसका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस जिसको हम लोग लेंगे you not, but ये लाइट के अपोजिट डायरेक्शन में है तो इसको हम लोग लेंगे माइनस you not. Minus से माइनस कट गया, ए डैश बी डैश आपका आया V naught by U naught into A B, है ना। हम्म, दिख रहा है ना ये आपको नीचे, ज़्यादा नीचे तो नहीं कर दिया, नहीं दिख रहा है। और ए बी क्या है, ए बी है ऑब्जेक्ट की हाइट, इसको हम लोग ले लें एच नॉट, तो क्या लिख सकते हैं, ए बी की जगह हम लोग सीधा क्या लिख दें, एच नॉट। तो ए डैश बी डैश की वैल्यू आ गई, यहाँ पे पुट कर दें, ये हमको नहीं पता थी ना, ये वैल्यू हमने यहाँ पे पुट करी, तो ये बना मेरा V naught by U naught into H naught, A dash B dash की जगह पुट कर दिया ना, तो नीचे यू ही तो बना रहेगा। देयरफॉर इसकी एम मैग्निफिकेशन और magnifying power is tan beta by tan alpha, this is tan beta, V naught by U naught into H naught by U E upon tan alpha H naught by D, H naught by D, H naught से एच नॉट कैंसिल, एम आ गया V naught by U naught into D by U E. ठीक, ये इसकी magnifying power का फॉर्मूला है। तो बच्चों इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या हम लोग, V naught by U naught क्या है, V naught by U naught तो मैग्निफिकेशन है ना इसकी, किसकी, ऑब्जेक्टिव लेंस की, तो V naught by U naught की जगह एम नॉट लिख सकते हैं और डी बाई यू ई। याद करो सिंपल microscope में फॉर्मूला आया था ना इसकी magnifying power के लिए, तो इसकी जगह हम लोग लिख सकते हैं एम ई। तो सिंपली जो compound microscope की magnifying power है वो इन दोनों की मैग्निफिकेशंस का प्रोडक्ट है, जो कि बहुत लॉजिकल सी बात है। आपको बताया भी था कि लेंसेज के कॉम्बिनेशन में जो ओवरऑल मैग्निफिकेशन या magnifying power होती है वो दोनों की इंडिविजुअली, दो लेंस हैं जितने भी लेंस हैं उनकी magnifying power का प्रोडक्ट होती है। क्यों? क्योंकि ये, ये इसको टू टाइम्स मैग्नीफाई कर रहा है और ये मान लो इसकी मैग्निफिकेशन है टू, इसकी है थ्री, तो ये इसको टू टाइम्स मैग्नीफाई करेगा और ये टू टाइम्स मैग्नीफाई जो हो चुका है उसको थ्री टाइम्स मैग्नीफाई करेगा, तो ओवरऑल ये वाली इससे सिक्स टाइम्स ज़्यादा मैग्नीफाइड हो, है ना। समझ में आई बात? अच्छा, इसमें भी दो केसेस ले लो। Case one, case one, When final image, final image is formed at D, यानी कि सबसे बड़ी कब दिखती है? लास्ट video lecture में बताया था सबसे बड़ी इमेज कहाँ दिखती है? Least distance of distinct vision पे जब बनती है, क्योंकि सबसे पास वहीं देख सकती है आंख, उससे दूर ले जाएंगे तो छोटी हो जाएगी थोड़ी। तो when final image is formed at D, याद करो क्या फॉर्मूला आया था एम ई का, एम ई का क्या फॉर्मूला आया था पिछले लेक्चर में, है ना, इसको दोबारा हम लोग नहीं डिराइव करेंगे। One plus D by F E, तो उस केस में एम हो जाएगा V naught, V naught by U naught into one plus D by F E. और केस टू हमने बोला था कि जब least distance of distinct vision पे इमेज बनती है तो बनती तो सबसे बड़ी है, लेकिन इतनी पास से देखने पे आंखों पे बड़ा स्ट्रेन पड़ता है, तो हम चाहते हैं कि थोड़ा दूर बने ताकि रिलैक्स्ड मोड में आंखें उसको देख पाएँ। तो जब थोड़ी दूर बनती है तो उसको हम लोग बोलते हैं कि final image is formed at infinity, and that adjustment is called normal adjustment. Final image देखो, फाइनल इमेज इन्फिनिटी पे कब बनेगी? फाइनल इमेज इन्फिनिटी पे कब बनेगी? इमेज इन्फिनिटी पे तब बनती है जब ऑब्जेक्ट फोकस पे होता है। तो इस वाले के लिए ये ऑब्जेक्ट का रोल प्ले कर रहा है, तो अगर ये ऑब्जेक्ट ठीक यहाँ पे बने, ये वाले फोकस पे, तो फाइनल इमेज कहाँ बनेगी? इन्फिनिटी पे। उसको हम लोग बोलते हैं नॉर्मल एडजस्टमेंट। तो याद करो उसके लिए एम ई क्या आया था? वन नहीं आया था ना, एक यूनिट कम आया था, डी प्लस एफ ई। तो इससे आपको एम क्या मिलेगा? V naught by U naught into D by F E. ये फॉर्मूले स्पेशल अलग अलग केसेस इसके आप याद रख सकते हो बच्चों, ठीक है। तो ये आपका सिंपल microscope है। एक चीज़ और याद रखें कुछ क्वेश्चंस में, सॉरी compound microscope है, एक चीज़ और याद रखें कुछ क्वेश्चंस में लेंथ ऑफ microscope ट्यूब दे रखी होती है बच्चों। So length of microscope tube is nothing but this distance, दोनों लेंसेज के बीच का जो डिस्टेंस है ओ ओ डैश, इसको बोलते हैं लेंथ ऑफ microscope ट्यूब, जो कि होगा V naught plus U E, V naught plus U E. और यू ई की लेंथ चाहिए मुझे सिर्फ, साइन कन्वेंशन से कोई मतलब नहीं है, तो मैंने उसको मॉड में लिख दिया। तो ये आप जरूर याद रखें, लेंथ ऑफ microscope ट्यूब, इससे एक मिसिंग वेरिएबल निकालने में मदद मिलती है, ठीक। तो ये था compound microscope और इसकी working. डायग्राम बनाने के स्टेप्स याद रखें, खुद प्रैक्टिस करके देखें, नहीं तो सिर्फ सुन के देख के बात समझ में उतने अच्छे से नहीं आएगी, ठीक। तो आप इसको प्रिपेयर कर लेना। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट video lecture में इसके अगले टॉपिक के साथ, एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।